भर्याना के मुख्य मंत्री नायाप सिंग सेनी ने 5 अप्चूबर को होने वाले विधान सवा चुनाव के लिए अपना नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है सेनी ने अपनी पत्मी सुमल सेनी कींड्री मंत्री मनुहलाल खचर और कुरुक शीतर के सांसद नवीन जिंदल की मौचूदगी में नामांकन पत्र दाखिल किया इससे पहले मुख्यमंत्री ने लाडवा विधान सवाक शीतर में रोडशो भी किया नामांकन के दौरान नायाप सीनी ने अपना हलफ नामा भी दाखिल किया इस हलफ नामे से उनकी संपत्ती, नेट वर्थ और सूनी चांदी से जुड़ी डीटेल्स का खुलासा हुआ है मुख्यमंत्री ने अपने चुनावी हलफ नामे में अपनी चल और अचल संपत्ती का डीटेल प्योरा दिया है जिसके मताबिक नायाब सेनी ने 72,68,000 रुपे और 4,85,000 रुपे अपनी संपत्ती घोशित की है नामंकर पत्र के अनुसार सेनी के पास 1,75 लाख रुपे नगद है जबकि उनकी पत्नी के पास 1,40 लाख रुपे है सेनी के पास 3 तोयोटा कारे भी है जिसमें 2 इनोवा कार भी शामिल है मुख्यमंत्री के पास अपने पैत्रक गाउं में कृशिभूमी का एक टुकड़ा और एक आवासी भवन है जबकि उनकी देनदारियां 74,82 लाख रुपे है मुख्यमंत्री नायाप सेनी के पास 2 लाख रुपे कीमत के जिवरात है जबकि उनकी पत्नी के पास 6,5 लाख रुपे के गहने है मुख्यमंत्री के चुनावी हलफ नामे के मुताबिक उन्होंने 2010 में मेरट के चौधरी चरण सिंग विश्व विध्यालह से लेल भी की थी सेनी ने ये भी घोशना की है कि हमाचल प्रदेश के सिर्मोर जिले के मीरपुर कोटला गाउं में उनका एक स्टोन क्रशर भी है नायाप सेनी ने हुकार भरी है कि तीसरी बार हर्याना में कमल खिलेगा जिस लगन के साथ आप लोग बैठे हैं आप सभी लोग आठ तारी को कमल का फूल खिला करके दूरा राम जी को चिंडिगर में करके आएंगे मैं स्वागत करूँगा कॉंग्रेस के हवा होने के बावचूत बीजेपी उम्मीदों की लहरों पर सवार है जो मान रही है कि हर्याना में हैट्रिक लगने वाली है हाला कि अब एक महिने से भी कमवक्त बच्चा है जब तै हो जाएगा कि हर्याना का सरदार कौन होगा